हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ पनीर का Mix veg Paratha, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। तो इसके लिए हमें चाहिए एक कप गेहूँ का आटा और एक कप मैंने मैदा लिया। आप चाहे तो यहाँ पे आटा ही यूज़ कर सकते हैं। और एक चम्मच नमक और दो टेबल स्पून ऑयल। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि इसमें कोई गांठ ना रह जाए। तो मिक्स हो गया। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और एक नर्म मुलायम आटे का डो तैयार कर लेना है। जैसे रोटी पराठा के लिए हम रेगुलर लगाते हैं वैसे ही। तो लीजिए डो हमारा तैयार हो गया है। अब इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तब तक चलते हैं हमारा स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ लिया है एक गाजर को बहुत ही बारीक चॉप करके और एक कैप्सिकम, उसे भी मैंने बारीक चॉप किया है, और एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो हरी मिर्ची। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हैं और इसमें डालते हैं हाफ चम्मच नमक और नमक डालकर इसे अच्छे से चलाते हैं ताकि हमारी सब्जियाँ अच्छे से नरम हो जाए। अब ये नरम हो गई है। अब इसका सारा पानी हमें निचोड़ कर निकाल लेना है। तो हमने इसका सारा पानी अच्छे से निचोड़ कर निकाल लिया। हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब इसमें मिक्स करते हैं। हमने यहाँ पे 300 ग्राम पनीर लिया है, जिसे बारीक क्रश कर लिया है। उसे इस सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालते हैं हाफ छोटी चम्मच चिली फ्लेक, हाफ छोटी चम्मच ऑर्गेनो और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पे आप चिली फ्लेक की जगह पे रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करते हैं। तो हमारा स्टफिंग तैयार हो गया है। अब लास्ट में जब हमें पराठा बनाना हो तब इसमें डालते हैं इसे चटपटा बनाने के लिए हाफ छोटी चम्मच चाट मसाला और थोड़ी सी नमक। सबको अच्छे से मिक्स करते हैं और चलिए स्टफिंग तैयार है और पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो हमारा आटा भी अच्छे से सॉफ्ट नरम मुलायम हो गया है। बस एक लोई लेते हैं और उसे सूखे आटे में लपेट के एक बड़े आकार की रोटी बेल लेते हैं। तो लीजिए हमारी रोटी तैयार हो गई है। बस अब इसके बीच में हम डालते हैं स्टफिंग। मैंने यहाँ दो चम्मच डाला है स्टफिंग, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस उसे बीच में अच्छे से फैलाएं और दोनों साइड से मोड़ते हुए उसे एक स्क्वायर साइज़ देकर मैं इसे मोड़ रही हूँ। आप अपने मनपसंद किसी भी शेप से इसे बना सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से भर लिया। अब इसमें सूखा आटा लपेटना है और इसे बहुत ही सावधानी से बेलना है, जिससे कि हमारा स्टफिंग बाहर नहीं निकले।
आराम से इसे बेलना है। तो हमने इसे हल्के हाथों से बेल कर तैयार कर लिया। पराठा हमारा बेल कर तैयार हो गया है। तो तवा भी हमारा गर्म हो गया है। चलिए इस पराठा को सेक लेते हैं। एक साइड से सिक जाए तो इसे पलटते हैं और इसे घी, तेल या फिर बटर से जिसे आप पसंद करते हैं उसे सेक ले। पराठा को हमेशा मीडियम लो फ्लेम पे सेकना चाहिए, जिससे पराठा का कलर बहुत ही अच्छा होता है और पराठा काफ़ी खस्ता और क्रिस्पी बनता है। तो लीजिए, हमने इसे दोनों साइड से पलटते हुए सेक लिया। पराठा हमारा सेक कर तैयार हो गया है। तो लीजिए गर्मा गर्म पराठा बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, बताएं आपको ये कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी रेसिपीज आपको पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताना भूलें नहीं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.